Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N Note one Android mobile phone में battery saver को आप जो है कैसे शेड्यूल कर सकते हैं। ठीक है, battery saver setting को आप शेड्यूल कैसे करेंगे इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करने के बाद आपको नीचे की साइड में battery का ये ऑप्शन नज़र आएगा, battery पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अगले पेज में battery saver का ये ऑप्शन नज़र आ जाएगा, battery saver पे सिलेक्ट कीजिए। अब यहाँ पर जो है ये battery saver के ठीक नीचे आपको सेट ए शेड्यूल का ऑप्शन नज़र आता है, इसे आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका ये नो शेड्यूल पे पहले से सिलेक्टेड होगा, तो आपको करना क्या है कि आपको इसे बेस्ड ऑन परसेंटेज पे सिलेक्ट कर देना है। तो आप इस पे सिलेक्ट कीजिए तो यहाँ पर एक नीचे की साइड में लाइन शो हो जाएगी। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो है फाइव परसेंट पे यहाँ पे सिलेक्ट है पहले से। ठीक है, आप चाहे तो इसे बढ़ा भी सकते हैं। मान लीजिए कि मैंने इसे जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट पे कर दिया है। ठीक है, अब यहाँ पर हम जो है बैक चलते हैं। अब यहाँ पर सेट है शेड्यूल के नीचे पहले नो शेड्यूल लिखा आ रहा था, अब लेकिन जो है will turn on at twenty five percent लिखा हुआ आ रहा है। ठीक है, तो अब ये ट्वेंटी फाइव पे मैंने एग्जाम्पल के लिए कर दिया है, आप चाहे तो इसे ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। ठीक है, तो मान मैंने एग्जाम्पल के लिए करा है। अब ये सेटिंग जो है शेड्यूल होने के बाद किस तरीके से काम करती है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मेरे मोबाइल फ़ोन की जो battery है वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, सिक्सटी थ्री परसेंट है। ठीक है, जब ये सेटिंग जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट पे आ जाएगी तो मेरा फ़ोन जो है battery saver मोड में ऑटोमेटिकली चला जाएगा। ठीक है, मेरे जो ये फ़ोन की जो बैकग्राउंड स्क्रीन है ये वाइट दिखाई दे रही है, पूरी की पूरी ब्लैक हो जाएगी। मेरा फ़ोन जो है जैसे ही मेरे मोबाइल की battery जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट बचेगी तो मेरा फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली battery saver मोड में चला जाएगा। ठीक है, जिससे कि हमें अलर्ट हो जाएंगे कि हम हमारा फ़ोन जो है battery saver मोड में है, हमारी battery जो है वो कम बची हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा नहीं है कि हम जो है इसे फिफ्टी परसेंट या सेवेंटी परसेंट पे नहीं कर सकते, आप सिक्सटी या सेवेंटी एट्टी परसेंट पे भी कर सकते हैं। battery saver ये जो है शेड्यूल करने से ऑटोमेटिकली उस टाइम पे battery saver चालू हो जाता है, और battery saver चालू होने से होता क्या है कि आगे हमारी battery जो है वो कंज्यूम कम होती है। ठीक है, जब भी हम अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं तो तो ये battery saver हमेशा जो है शेड्यूल करके रखना चाहिए। मैं हमेशा इसे जो है आ, कम से कम जो है टेन परसेंट पे रखता हूँ। ठीक है।